हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
हेलो, जय हिंद आप सभी को। मैं Vineet Tiwari, faculty of CSAT, आपका स्वागत करता हूं StudyIQ IAS Hindi पे। आप लोगों के लिए StudyIQ की तरफ से बेहतरीन डिस्काउंटेड एक ऑफर लाया गया है जिसका नाम है इंडियन समर सेल। इसमें इसकी खासियत है कि आप हमारे जितने भी प्रीलिम्स से इंटरव्यू तक के बैच हैं या हमारे जीएस फाउंडेशन बैच हैं या जितने भी कोर्सेस हैं उस पर हमारे एक ह्यूज डिस्काउंट के साथ ये ऑफर आ रहा है। और ये कब मिलेगा तो आप किसी भी कोर्स को परचेज करते समय वीटी लाइव कोड यूज करेंगे तो हमारा ये ऑफर अवेलेबल हो जाएगा। जैसे हमारा हिंदी माध्यम का प्रीलिम्स इंटरव्यू तक का बैच है, इसमें छब्बीस हजार नौ सौ निन्यानवे पे मिल जाएगा आप वीटी लाइव कोड यूज करेंगे तो। सबसे खास बात, इसकी अंतिम तिथि है इस ऑफर को लेने का तो पंद्रह मई, जी हाँ पंद्रह मई या पंद्रह मई से पहले पहले इस ऑफर को हम आप ले सकते हैं। इसके बाद अगर कुछ और जानकारी चाहिए तो आप हमारे नंबर्स पे कांटेक्ट करिए। क्या कर रहे थे हम लोग, उसमें कैलेंडर कर रहे थे। कैलेंडर में मैंने बताया था एक पर्टिकुलर डेट देके उस हिसाब से निकालना था, ठीक है। एक दो निकाल के थोड़ी प्रैक्टिस कर लेते हैं। बताइए आज का डेट क्या है बताइए? बाईस है, ट्वेंटी टू अप्रैल। चुनाव ना होता तो एकदम पास ही आ जाता एग्जाम। बीस दिन बाद पेपर होता, बीस पच्चीस दिन बाद। वैसे ट्वेंटी जून को है ना, छब्बीस को था, एक महीने था। आ, ये जून वाला कौन सा ट्वेंटी जून को, सोलह जून को। अच्छा तो देखिए ये बाईस अप्रैल 2024 की बात कर रहे हैं, दिन मंडे है, ओके। तो मैं आपसे पूछूं कि सत्रह मई दो हज़ार पैंतालीस को कौन सा दिन होगा? कर रहा हूं मैं, याद आ रहा है सब कॉन्सेप्ट? चेक करिए आंसर, ऑनलाइन तुरंत निकल गया।
ठीक है, चलिए अप्रैल में कितने दिन? तीस दिन। रिमेनिंग कितने हैं? आठ ये, ओके। फिर उसके बाद से अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 2024 का हिसाब हो गया, हो गया। उसके बाद से कितने साल हो गए, इनका डिफरेंस निकालिए, मतलब एक कम करके निकालना है तो बीस हो गया डिफरेंस, और पाँच लीप ईयर होंगे इसमें, ठीक है, पाँच लीप ईयर होंगे। अब उसके बाद से हम आगे कहाँ तक, 1944 तक का पूरा, सॉरी 2044 तक का पूरा कर लिया हमने हिसाब। अब 45 में एंट्री हो गई, 45 में एंट्री हो गई तो 45 में जनवरी कितने के, तीन, फरवरी में जीरो होगा क्योंकि ये लीप ईयर नहीं है। फिर मार्च में, मार्च तीन, अप्रैल दो, मई में सत्रह बोला ये, ठीक है। अब करेंगे हिसाब, सत्रह सात से कैंसिल करेंगे तीन, तीन होगा ना, तीन दो पाँच तीन आठ एक एक्स्ट्रा, ठीक है। फिर उसके बाद से एक तीन चार, चार और पाँच नौ, दो एक्स्ट्रा, दो दो चार तीन सात, खत्म। फिर दो तीन पाँच और क्या तीन सत्रह, ठीक है, तीन दो पाँच पाँच तीन आठ, एक हो गया, एक तीन चार चार और पाँच नौ, नौ में से दो बचेगा, फिर दो दो बीस है ये, बीस कहाँ से बीस, अच्छा बीस उसका साल का आ गया ना, ठीक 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 ठीक। इसका कितना आ गया, छः होगा ना, ठीक है ओके। दो और छः, दो और छः आठ, आठ आठ, ठीक है, एक हो गया, एक और तीन चार और दो छः, छः और तीन नौ, मतलब दो एक्स्ट्रा, दो और दो चार और तीन सात, ठीक है। फिर उसके बाद से इसको ये एक कर लो, फिर उसके बाद से तीन दो पाँच, पाँच और तीन, अब पाँच और तीन आठ, मतलब एक हो गया, एक और एक दो हो गया, मतलब मंडे प्लस दो करेंगे क्या आएगा, डन। एक और बता दीजिए फिर बैक डेट क्या करेंगे। एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को क्या था, मे बी मंडे था शायद, मंडे था, मंडे, वो मेमोरी ठीक है अपनी। और ये क्यों याद है, क्योंकि पता था कि ट्वेंटी थर्टी थर्टी वन को संडे था। <laughs> मुझे पता है कि यहाँ क्लास नहीं लिए थे हम लोग, ओके, तब मंडे मुझे ध्यान आया, ओके। दो दिन लगातार छुट्टियाँ हो गई थी। तो मैं आपसे पूछ दूँ कि तीस अगस्त दो हज़ार पचास को कौन सा दिन होगा? इस बार सही से निकालिएगा। अच्छा, इसमें होशियारी कर सकते हैं आप, ये पूरे साल का कन्वर्ट करना पड़ेगा। चौबीस, एक जनवरी को दे दिया, जैसा ऐसे डेट देना एक जनवरी, तो बैक डेट में चले जाओ, तो इकतीस दिसंबर को कौन सा दिन होगा? संडे। अब इसी क्वेश्चन को कन्वर्ट कर लीजिए, इकतीस दिसंबर का संडे, बचा नहीं, ओके, पूरे ये पूरे साल का चौबीस में दो ऑड डे हो जाएगा। समझ पा रहे हैं आप? ठीक है, आप जैसे कर रहे हैं वैसे भी हो जाएगा, लेकिन इसका अगर थोड़ा होशियारी आप करेंगे तो एक दिन पीछे, अक्सर डेट देता है एक जनवरी दो जनवरी ऐसे दे देता है, तो दिसंबर में चले जाइए उससे पहले साल, क्योंकि उससे आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं होगी। पूरे साल का दो ऑड डे, लीप ईयर है ये चौबीस, तो दो ऑड डे हो जाएगा बस। करें सॉल्व। और कौन सा चैप्टर स्टार्ट किया जाए आज? हो गया क्या आया? तो वही आंसर भी है, एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को मंडे ही था ना, किसमें तीस दिन। हम्म, वो सब बताएंगे, ऐसे ही है, सब बताएंगे। ओके, पहले इसका तो सही करिए। <laughs> चलो, ऐसे क्वेश्चंस आए ना तो यहाँ से भी कर सकते हैं आप, लेकिन अगर आप अगर थोड़ी सी होशियारी दिखाओगे तो पूरा ये पूरे साल का कैलकुलेशन सब बच जाएंगे, नहीं तो इसमें पूरा जनवरी से लेके और पूरा हमें दिसंबर तक जाना पड़ेगा, कम से कम बारह लिखने पड़ेंगे डेट है, तो उससे आप बच जाएंगे। तो इसी क्वेश्चन को हम कन्वर्ट कर लेंगे, इकतीस दिसंबर को कौन सा होगा दिन और दो हज़ार तेईस को कौन सा दिन होगा? संडे होगा। होगा कि नहीं? अक्सर ऐसे डेट दे देता है, समझ पा रहे हैं आप? अक्सर जनवरी, एक जनवरी वैसे, तो होशियारी दिखाएंगे तो हो जाएगा। अब यहां से अब इस क्वेश्चन में इसको भूल जाएंगे हम। ओके, अब हमारा ओरिजिनल क्वेश्चन क्या हो गया, इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को संडे है, तो आप बताइए तीस अगस्त दो हज़ार पचास को कौन सा होगा। ठीक है, अब देखिए इनके बीच में साल कितने, दिसंबर में तो कुछ बचा नहीं है, इकतीस का होता है, इकतीस को ही दे रखा है, कुछ नहीं। अब साल कितने हो गए, डायरेक्ट यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा, कितने, इसमें से एक घटा देंगे, उनचास में से घटाएंगे कितना आ जाएगा, छब्बीस ना, छब्बीस, तो छब्बीस वो ऑड डे, इसमें लीप ईयर कितने पड़ेंगे, आ, छः, छः, ठीक है। फिर उसके बाद से, फिर उसके बाद से छः लीप ईयर हो गए, फिर उसके बाद से अब आगे हम सीधे यहाँ एंट्री हो गए। जनवरी में इसकी पचास की जनवरी में तीन, फरवरी जीरो, मार्च तीन, अप्रैल दो, फिर मई तीन, मई के बाद जून दो, जुलाई तीस, जुलाई तीन ना, अच्छा अगस्त का दे रखा है डेट, और अगस्त में तीस दे रखा है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे, ये दो हो जाएगा, अट्ठाईस सात से डिवाइड करेंगे दो, ठीक है, दो तीन दो सात कैंसिल हो गया, तीन दो पाँच तीन, एक एक्स्ट्रा, ओके एक एक्स्ट्रा हो गया। अब इधर से सॉल्व कर लीजिए, ये इक्कीस, सत्रह के इक्कीस, पाँच हो गया, ओके, पाँच और छः ग्यारह, तो चार आ गया, चार तीन सात, एक एक्स्ट्रा हो रहा है, कुछ गड़बड़ हो गया क्या? क्या आ रहा है कहीं कुछ? हम्म, संडे प्लस वन कैंसिल करने में कुछ प्रॉब्लम हो गई लग रहा है। नहीं नहीं रुक जाइए एक मिनट देख लेता हूँ। पचास, एक मिनट, उनचास में से तेईस गया तो हमारा आ गया फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन में से तेईस गया तो छः, छः दो छब्बीस, उसके बाद चौबीस, चौबीस, फिर उसके बाद अट्ठाईस, बत्तीस, फिर छत्तीस, छत्तीस के बाद चालीस, चौवालीस, अड़तालीस, सात लीप ईयर होंगे ना इसमें। देखिए लीप ईयर से जस्ट पहले वाला होता ना, इसमें एक बार काउंट करेंगे कितने लीप ईयर होंगे। चौबीस, चौबीस, अट्ठाईस, बत्तीस, उसके बाद से छत्तीस, चालीस, चौवालीस, अड़तालीस, सात हो गए लीप ईयर, सात हो गए। देखो लीप ईयर में वैसे काउंट कर लेना चाहिए, लेकिन देखो एक कॉन्सेप्ट होता वो ध्यान अभी बताया नहीं मैंने कि देखो इसके जस्ट बाद वाला साल लीप ईयर है ना, तो इसमें एक्स्ट्रा आ जाता है अक्सर कई बार, समझ गए। इसके जस्ट बाद वाला, तेईस के जस्ट बाद वाला लीप ईयर है ना, तो उसको काउंट कर लीजिए, उसमें अक्सर एक्स्ट्रा आ जाता है। ओके ओके, तो इसमें काउंट भाई ये चौबीस, अट्ठाईस, पच्चीस थोड़ी लीप ईयर है, चौबीस अट्ठाईस चार ऐड करते बत्तीस, छत्तीस, चालीस, चौवालीस और अड़तालीस, सात हो गए, ये सात इधर हो गए। और ट्यूसडे आ रहा ना आंसर, तो सात छः की जगह सात हो गया, तो एक एक्स्ट्रा ये और एक एक्स्ट्रा ये, तो टोटल कितना हो गया, संडे प्लस दो कितना आ गया टोटल, ठीक है। हम्म, कौन से जनवरी से, जनवरी से तो आ जाएगा, वही आंसर आएगा। जनवरी से तो एकदम सही आना चाहिए। चलिए जनवरी में कितने दिन बचे हैं? तीस। फरवरी चौबीस की है, एक मार्च, अप्रैल, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर हो गया। ओके, और उसके बाद से अब यहाँ से अब कितने साल हो गए? पच्चीस साल हो गए, पच्चीस हो गए ना, पच्चीस ये हो गए। फिर अब आगे हम उनचास तक हो गए, उसके बाद से छः, उसके बाद से छः लीप ईयर हो गए। हाँ इसमें छः ही आएंगे क्योंकि चौबीस उधर काउंट हो गया ना, इसमें छः आएंगे। उसके बाद से तीन जनवरी, फरवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जु, जुलाई, अगस्त, तीस ही अगस्त था। सॉल्व कर लीजिए। ये हमारा दो आ गया, सात हो गया, एक हो गया, ठीक है, तीन तीन छः छः और दो आठ। फिर ये जीरो था, फिर इसको पहले सॉल्व कर लीजिए, तीन आएगा एक्स्ट्रा, ठीक है। तो यहाँ से एक तीन एक तीन चार, चार और छः दस, तीन आ गया, ठीक है, ठीक है ना। तीन तीन छः तीन नौ दो एक्स्ट्रा, ठीक है, दो दो चार तीन सात, ठीक है। फिर उसके बाद से ये हमारा एक आ गया, ठीक है, काउंट करते जाइए आप लोग। फिर एक ये तीन हो गया, तीन तीन छः हो गया, छः और दो एक एक्स्ट्रा, ठीक है। फिर उसके बाद से इसको सॉल्व करेंगे, दो हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद से तीन, आ, दो और एक तीन, ये दो और एक तीन, तीन तीन छः, छः और एक, एक एक्स्ट्रा बचना चाहिए। अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस, चालीस, बयालीस, चालीस, चौवालीस, अड़तालीस, ठीक है, छः हो गए, पच्चीस साल हो गए, ठीक है, वो भी सही है। तीन, अट्ठाईस,
दो हज़ार पच्चीस में जो है यहाँ पे चार बचेगा ना चार पच्चीस के तीन लिखे हैं।
कहाँ कहाँ पच्चीस में? ओहो हाँ चार, ठीक है। क्या हो गया आज, कैलकुलेशन बड़ा एरर हो रहा है। तो ये एक दिन एक्स्ट्रा हो गया, समझ गए। चार था, चार तीन की जगह चार किया तो एक एक्स्ट्रा यहाँ आएगा। अब उसके बाद से देखो दो और एक तीन, तीन तीन छः और एक सात, ये फिनिश हो गया पूरा। अब एक एक्स्ट्रा हो गया तो वही मंडे प्लस का वन कर देंगे, क्या आ जाएगा ट्यूसडे। थोड़ा सा बस कैलकुलेशन थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ओके। सिली मिस्टेक हो गया, ओके डन है। अच्छा पीछे जाना है, तब पीछे जाना है, कोई बात नहीं, पीछे भी चले जाएंगे। जैसे मान लो आपका आज है, आज कौन सा दिन है, बाईस था ना, बाईस अप्रैल 2024 को मंडे है, ठीक है। तो हमें बताना है मान लो पंद्रह अप्रैल दो हजार उन्नीस सौ नब्बे को कौन सा आएगा, बैक डेट में चलेगा। क्या कुछ प्रॉब्लम है क्या पीछे वाले में? थोड़ा सा बस कैलकुलेशन की वो थी, थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेंगे, पंद्रह बीस डेट का ऐसे लिख लिख के कर लेंगे तो फिर जो वो थोड़ी थोड़ी मिस्टेक है, क्या कहूँ तो मेरे से भी हो गया, कभी कभी हो जाता है। <laughs> ओके चलिए, ओके बताइए कौन सा दिन आएगा। देखिए सबसे बड़ी बात बताता हूँ, छोड़िए मैं बताता हूँ। ये अगर ऐसा क्वेश्चन आए, कुछ भी कॉन्सेप्ट चेंज करने की जरूरत नहीं है, आगे पीछे बाद में सोचिएगा। अच्छा इस दिन की जरूरत कब पड़ती थी? सबसे लास्ट में पड़ती थी ना, ये रेफरेंस जो कैलेंडर में इस डे का सबसे लास्ट में पड़ता था कि संडे प्लस दो, दो रिमाइंडर बच गया, मंडे प्लस दो, ओके बात समझ पा रहे हो। तो क्यों ना हम ऐसा मान के चले कि ये दे रखा है और ये पूछा है, तो कैसे करेंगे? हमेशा बैक डेट से आगे वाले डेट तक जाइए। रिमाइंडर if and else, मान लो कि दो बच गया तो मंडे से दो दिन पहले पहुंच जाना, ठीक है, संडे और सैटरडे। अगर मान लो तीन हो गया तो मंडे से तीन दिन पहले पहुंच जाना। तब ये अगर पहले का दिया होता, पहले का दिया होता और बाद का डेट पूछा होता तो ऐड करते हैं, आगे जाते हैं, वही करते हैं। अगर बा-, बाद का दे रखा हो, पहले का पूछा हो तो बस घटा देंगे, पीछे चले जाएंगे, बस इतनी सी बात है। चलिए करते हैं, मैं कराता हूँ। अब सपोज डेट ये पंद्रह अप्रैल में तीस होता है ना, तो पंद्रह ये बचा, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये हो गया नब्बे तक का हिसाब हो गया। अब इनके बीच में साल कितने, कितने? तेईस तेईस में से घटाएँगे नब्बे कितना आ जाएगा? तैंतीस आ गया, थर्टी थ्री आ गया। और थर्टी थ्री ये कितने लीप ईयर आएँगे? आठ आने चाहिए। एक बार देख लो, रिस्क मत लो। नब्बे के जस्ट बानवे होगा, बानवे, छियानवे, फिर उसके बाद से दो हज़ार, दो हज़ार लीप ईयर है, ओके। दो हज़ार चार, आठ, बारह, सोलह, फिर उसके बाद से बीस, बानवे, छियानवे ऐड नहीं किया हमने, बानवे, छियानवे, ठीक है, और फिर उसके बाद से दो हज़ार ऐड किया था शायद, दो हज़ार, उसके बाद से चार, फिर आठ, बारह, सोलह, बीस, बीस के बाद चौबीस, बीस के बाद चौबीस, चौबीस काउंट करना नहीं है, चौबीस का तो देना है, तो आठ हो गए, आठ ही लिखा हमने, ओके डन है, ओके। कभी कभी क्रॉस चेक कर लिया, वैसे इसमें नहीं आएगा। देखो प्रॉब्लम पता है कब होती है, ये जब लीप ईयर के जस्ट बाद वाला साल होता है, समझ गए, ये जस्ट पहले वाला साल होता है, लीप ईयर के जस्ट पहले वाला। अगर यही मान लो इक्यानवे देता ना, तब वहां देखना पड़ता, हो सकता है डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। फिलहाल चलिए एक बार काउंट कर लिया करें, ओके। आठ हो गया ये, आगे हम लोग कहाँ तक, तेईस तक का हिसाब हो गया। चौबीस में बताइए, चौबीस में जनवरी तीन, अब ये चौबीस का फरवरी है, एक आएगा, मार्च में तीन और अप्रैल में बाईस, अप्रैल का पूछा ये है, ओके। अब देखो ये इक्कीस एक आ गया, ओके, बड़े वाले पहले ही कर लेंगे, ये भी एक आ गया, ये अट्ठाईस पाँच आ गया, ठीक है। फिर उसके बाद से पंद्रह एक आ गया, कि बाद में प्रॉब्लम ना क्रिएट करे, ओके। बड़े वाले को पहले हमने सॉल्व कर लिया। अब देखो एक और तीन चार, एक पाँच, पाँच और तीन आठ, एक बच गया, ठीक है। और एक एक सात पाँच सात हो गया, ओके डन। फिर तीन दो पाँच और तीन आठ एक बच गया, ओके। फिर उसके बाद से तीन तीन छः और एक सात हो गया, खत्म। फिर दो दो चार और तीन, ठीक है, सात, एक बचा रिमाइंडर। अब एक रिमाइंडर बचा तो हमें क्या दे रखा है, पहले का डेट पूछा है, बाद का दे रखा है, मतलब माइनस वन, मंडे में से माइनस वन कर लेना, बस इतना कर लीजिए। मंडे है, अब मंडे में माइनस वन करेंगे क्या आ जाएगा, संडे रहा होगा। गूगल चेक कर लीजिए,
सर वहाँ तैतीस कैसे मतलब चौंतीस ना होना चाहिए।
कहाँ चौंतीस, मैंने बोला था ना कि एक कम करके तेईस में से घटाएंगे इसको, मैंने बोला था उस दिन क्लास में।
उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार चौबीस। तेईस।
क्योंकि देखो दोनों इसमें दोनों दोनों स्किप कर रहे हैं। लॉजिक ये सुनो मैथ्स का, दोनों स्किप कर रहे हैं, ना तो इसका काउंट कर रहे हैं ना तो इसका काउंट कर रहे हैं। देखिए दोनों स्किप कर रहे हैं तो बीचों बीच कितने आएंगे, तो देखो कभी भी रूल कहता है कि अगर किसी एक को इंक्लूड करेंगे ना तो इसमें से इसको घटाएंगे तो आ जाएगा वो, समझ गए। बीच बीच में कितने होंगे, जैसे मान लो एक और नौ के बीच संख्याएं कितनी होंगी, हम्म एक से नौ के बीच में कितनी संख्या होंगी, कितनी, सात होंगी ना, लेकिन नौ में से एक घटाएंगे क्या आएगा, मतलब हम न तो एक को काउंट कर रहे हैं न तो नौ को काउंट कर रहे हैं, बीचों बीच देख रहे हैं, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, सात ही आए ना संख्याएं, सात आ गए। तो कहने का मतलब मैथ्स का ये बेसिक रूल होता है कि अगर दोनों को इन इंक्लूड एक्सक्लूड कर दिया तो कम से कम उसमें से जितना भी आएगा उसमें एक एक हम घटा के करेंगे। जैसे नौ में से एक आ गया, नौ में से एक घटा दिया, आठ आ गया ना, तो दोनों एक्सक्लूड थे, मतलब प्लस वन कितना था, माइनस वन कर देंगे, ठीक है, समझ गए। या तो सबसे अच्छा रूल है कि एक कम, या तो इसको एक कम कर लीजिए, या तो इसको छोड़ दीजिए, या तो इसको छोड़ दीजिए। अगर इसको छोड़ेंगे तो इक्यानवे से स्टार्ट करेंगे, ओके, तो चौबीस में से इक्यानवे घटाएंगे तो भी हमारा तैंतीस आएगा, या तेईस में से आप नब्बे घटाएंगे तो भी तैंतीस आएगा, ठीक है, आ गया, सही है। अब अब आप सब लोग अपना डेट ऑफ बर्थ का निकाले, कौन सा दिन था आज से, तो रेफरेंस calendar आज का ही लेंगे, घबराइए मत, और भी शानदार टेक्निक मैं बता दूंगा। अभी तो ये ठीक है, रेफरेंस calendar की जरूरत ही नहीं पड़ती। एग्जैक्ट डेट का ऐसा अभी बता देता हूँ कि एग्जैक्ट डेट का बता दोगे नहीं तो ये भी बेसिक क्या मतलब पता है, कभी कभी छोट एग्जाम देखो UPSC में कोई टेंशन नहीं है, इसकी जरूरत नहीं पड़ती। एग्जैक्ट डेट का अगर पूछ दे तो कभी कभी छोटे एग्जाम्स पता है क्या करते हैं कि गलत दे देते हैं। जैसे आज बाईस अप्रैल को मंडे है तो बोल देंगे ट्यूसडे है या सैटरडे है, ऐसा बोल देंगे, रैंडम उनके मन में जो आएगा। अब उस सैटरडे के अकॉर्डिंग हमें रेफरेंस calendar से निकालना पड़ जाएगा। अगर ये मंडे है, अगर मंडे एक्चुअल डेट में भी आता, मंडे ही आता और मंडे ही ले लो, तो इसकी कोई जरूरत ही नहीं है, आप डायरेक्ट बता दोगे। हम्म
तभी जो ऊपर पूछा उसको डायरेक्ट।
डायरेक्ट बता सकते हैं, इसकी जरूरत ही नहीं है। अगर इस तरीके के क्वेश्चन हम लोग चेक करके लिख रहे हैं ना कि मंडे तो मंडे ही है, ओके, ओरिजिनल में भी मंडे अभी भी मंडे है, तो इसकी कोई जरूरत नहीं होगी, हम डायरेक्ट भी बता सकते हैं। लेकिन रेफरेंस calendar में छोटे एग्जाम वाले कभी कभी इसको गलत लिख देते हैं, बोलते हैं अगर यदि बोल देते हैं ना, यदि बाईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को ट्यूसडे होगा था तो कब, अब उसके बाद से कोई और डेट बोल देते हैं। अब यदि लगाने का मतलब वो एक तरीके से मान सकते हैं, अगर मगर ये वाले शब्द ऐसे आते हैं। अच्छा किसी बताइए किसका किसका नहीं आया, चलिए जल्दी सबका निकाल लेते हैं। क्या था जल्दी बताइए। 10 अगस्त, हाँ 2002, तो इसको हमेशा ऊपर रखेंगे, पीछे वाले को 2002, ठीक है। और कितना, आज 22, आज ही का रेफरेंस ले लेंगे 2024, ठीक है। ये क्या है हमारा मंडे है, इसकी तो बाद में जरूरत पड़ेगी हमारी, पहले तो कैलकुलेट करना है। अब इसका देखिए, अगस्त 31 का होता है, 21 दिन बचा, प्लस अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर फिर दिसंबर, ठीक है, ये फाइनल फाइनल हो गया। फिर उसके बाद से तेईस, दो हज़ार तेईस लेंगे, तेईस में से इक्कीस घट, दो घटा देंगे कितना आ जाएगा, 21 आ गया। और 21 आ गया तो कितने लीप ईयर, 5। एक बार मैनुअली चेक कर लीजिए, 4 8 12, फिर उसके बाद से 16, फिर उसके बाद से 20, 20 5, ठीक है। 24 काउंट होगा नहीं, 5 आ गया, ठीक है, ये 5 हो गया। और प्लस अब 24 में आ गए, 24 में अप्रैल तक जाना है तो जनवरी 3 की, फरवरी 1 की, फिर उसके बाद से मार्च 3 और ये 22 आ गया। और कोशिश करिए कैलकुलेशन इसमें गड़बड़ होता है, बड़े वाले को मिनिमाइज कर लीजिए। एक यहाँ हो गया, फिर बड़ा यहाँ भी है, ये कंप्लीट कैंसिल हो गया, सत्रह के इक्कीस हो गया, ठीक है। और बीच में भी है, ये भी कंप्लीट कैंसिल हो गया, ठीक है, डन, ओके, सब कैंसिल। अब उसके बाद से देखते हैं 3 और 3 6 और 1 हो गया 7, 3 3 3 6 और 1 7 हो गया। फिर उसके बाद से देखिए 2 3 और 2, ये 7 हो गया, खत्म हो गया। अब बचा क्या, तो यहाँ 3 बच रहा है, यहाँ 5 बच रहा है और 1 बच रहा है। सबको ऐड करिए कितना आएगा, 9 आएगा ना, तो मतलब 2 एक्स्ट्रा बचा, 2 और डे बचा। अब मंडे का दे रखा है, पीछे का पूछा है, तो मंडे से 2 दिन पहले जाएंगे तो क्या आएगा, सैटरडे। यही था, बस थोड़ा सा कीप पेशेंस और आराम से कैलकुलेशन में मिस्टेक करेंगे तो 1-2 दिन की गड़बड़ी में गड़बड़ हो जाता है पूरा। और किसी का बताइए चेक करना है, आपका आ गया, करना है चेक किसी का, या अपना देख लीजिए। <laughs> कोई बात नहीं, ट्राई करते रहिएगा, ऐसे बहुत सारे डेट लिख दीजिएगा और ट्राई करिएगा। बस ध्यान रखना है कि ये जो ऑड डे लिख रहे हैं ये ध्यान रहे। अब वैसे ये ध्यान रखने की बहुत जरूरत भी नहीं होती, आप अगर 20-25 कर लोगे ना, डेट निकाल लोगे तो अपने आप जनवरी में 3 लिख, आप दिमाग सोचेगा भी नहीं, 3 हाथ लिख देगा, समझ गए। तो इस तरीके का पैटर्न बन जाता है माइंड में। दूसरी बात, कैंसिलेशन में भी आपकी पकड़ बन जाती है, सात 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 स्किप करके इसकी भी पकड़ बन जाती है। 20-25 जैसे ही आप डेट लिख के कर लोगे, आधे घंटे का काम है, जल्दी से गूगल में सब मिलता है, 20-25 लिख के कर लेंगे। ओके ठीक है, जब ये आ गया अब उसके बाद से देखिए, अच्छा इसमें पैटर्न हो सकता है आपको प्रॉब्लम होगी, जैसे मंडे माइनस दो तो ठीक है, मंडे माइनस छः करना पड़े, मंडे माइनस सात करना पड़े, इन सब में क्या प्रॉब्लम ऐसा हो सकता है। ओके, मतलब सिक्स आ गया ऑड डे तो माइनस सिक्स में फिर प्रॉब्लम होती है। तो देखो क्या कर सकते हैं कि मंडे है, ध्यान से देखो एक बात बताता हूं, आज मंडे है मान लो, तो इससे पहले कौन सा था, संडे, इससे पहले सैटरडे, इससे पहले फ्राइडे, ठीक है, फिर इससे पहले थर्सडे, ओके, अच्छा इसके बाद ट्यूसडे, फिर इसके बाद वेडनेसडे, इसके बाद थर्सडे, ओके। अब ध्यान से देखिए, आज का दिन अगर छोड़ देंगे तो एक पहला दूसरा तीसरा, ठीक है, प्लस तीन करेंगे, या एक दो तीन चार माइनस चार करेंगे, सेम डेट आ रहा है। बात समझ पा रहे हो आप? यहां से पैटर्न बना लीजिए, माइनस चार करेंगे या प्लस तीन करेंगे, सेम आ जाएगा दिन, माइनस चार जाएंगे प्लस तीन, वैसे यहां प्लस दो माइनस पांच करेंगे सेम दिन होगा, प्लस एक माइनस छह करेंगे सेम दिन होगा। समझ पा रहे हैं आप? तो अब आपको करना क्या है, देखिए ध्यान से, अगर मान लो कोई भी मान लो फ्राइडे है, फ्राइडे माइनस सिक्स करना होगा तो आपको क्या करना होगा, सात बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, छह में सात बनाने के लिए प्लस वन, तो फ्राइडे माइनस छह जाइए या फ्राइडे प्लस वन करिए, एक ही दिन होगा, मतलब सैटरडे आएगा। फ्राइडे से माइनस छह जाइए तो भी सैटरडे आएगा। समझ गए, क्लियर है? अगर मान लो माइनस पांच करना होगा तो माइनस पांच में हो सकता है कंफ्यूजन हो जाए पीछे जाने में, पीछे जाने में अक्सर हो जाता है, तो बस उसमें प्लस दो कर दीजिएगा, ओके, आपका आंसर आ जाएगा। ये लिख लीजिएगा, ये मैं लिख देता हूँ, माइनस छः या प्लस एक, एक ही बात होती है, माइनस पाँच प्लस दो एक ही बात होती है, माइनस चार प्लस तीन एक ही बात होती है, माइनस तीन प्लस चार एक ही बात होती है। अब इसके बाद तो माइनस एक माइनस दो तो कर ही लेता आदमी, दो दिन पीछे चला जाता है।
ओके, ठीक है। अब हम आते हैं भाई एग्जैक्ट डेट पे। ओके, ये कैसे निकालना है एग्जैक्ट डेट का, जैसे आपका बर्थडे है, रेफरेंस कैलेंडर से नहीं, डायरेक्ट आप कैसे निकाल सकते हो उस पे आते हैं। ओके, आज का दिन है मंडे है, इसको डायरेक्ट कैसे निकालेंगे वो उस पे आते हैं। ओके, अब सुनिए, कुछ बातें समझ लीजिए, दो तीन फैक्ट की बातें मैंने बताया भी था पिछली क्लास में कि जब कैलेंडर जब भी स्टार्ट था उसका पहला दिन था हमारा मंडे था। कैलेंडर का पहला दिन क्या था? मंडे था। दूसरा दिन ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे छठा दिन, सातवां दिन संडे था। सातवां दिन या जीरोवां दिन एक ही बात होती है। ओके, सातवां दिन या जीरो दिन एक ही बात है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। अब देखो, कभी भी जब भी कैलेंडर स्टार्ट हुआ था, अब एक कैलेंडर रिपीटिशन का भी कॉन्सेप्ट आ सकता है कि कैलेंडर रिपीट कब होता है, ये पूछता भी है, वो मैं अभी बता दूंगा। फिलहाल देखो, अगर मैं कहूं कि शुरू के सौ साल का हिसाब किताब करूं कि कितने ऑड डे आएंगे, शुरू के सौ साल का, फिर शुरू के दो सौ साल का, शुरू के तीन सौ साल का, ठीक है, शुरू के चार सौ साल का। ओके, इस तरीके से। तो मान लो शुरू के सौ साल का अगर हिसाब करेंगे तो एक साल में कितने टोटल, शुरू के सौ साल में कितने लीप ईयर आएंगे, जल्दी बताइए कितने आएंगे? पच्चीस आएंगे कि चौबीस आएंगे? छियानवे तक आएगा, सौवां साल चार से डिवाइड तो हो जाएगा, लेकिन सौवां साल चार सौ से करना है, सेंचुरी ईयर है, बताया था ना मैंने। ओके, दो सौ साल में कितने लीप ईयर आएंगे? अड़तालीस आएंगे। तीन सौ साल में कितने लीप ईयर आएंगे? बहत्तर आएंगे। चार सौ साल में कितने लीप ईयर आएंगे? तो ये हमारे आगे छियानवे आ गया, लेकिन प्लस चार सौवां साल तो ऐड हो जाएगा ना, प्लस एक संतानवे लीप ईयर आएंगे। ये बात समझ पा रहे हैं आप? ओके, ठीक है, डन है मामला। अब उसके बाद से नाइन्टी सेवेंथ हो गया, ठीक है। अब उसके बाद से देखते हैं हम कि शुरू के सौ साल में कितने नंबर ऑफ ऑड डे होंगे। कैलेंडर जब से स्टार्ट हुआ होगा कब से हो गया, तो एक सौ सौ हो गए और चौबीस लीप ईयर का हो गया, तो कितने ऑड डे आएंगे देख लेंगे। तो इसमें टोटल कितने, सौ साल में हर साल में एक ऑड डे आता है। ओके, हर एक साल में एक ऑड डे आता है ना, तीन सौ पैंसठ दिन वाला, तो वो एक ऑड डे आ गया। और लीप ईयर में कितने ऑड डे आते हैं? दो आते हैं, तीन सौ थ्री सिक्सटी सिक्स वाले में दो ऑड डे। अच्छा बताओ कितने टोटल हो गए? मान लो इसमें ऑड डे आएंगे टोटल सौ आएंगे, सौ साल में सौ होंगे, और लीप ईयर में एक्स्ट्रा आते हैं, एक एक आते हैं, तो ये चौबीस हो गया। मतलब हम देखेंगे एक सौ चौबीस साल में कितने लीप ईयर, कितने ऑड डे, सॉरी एक सौ चौबीस में ये टोटल ऑड डे आ गया। फिर इसको सात से डिवाइड करके कन्वर्ट करेंगे, सौ साल का सौ लीप ऑड डे, फिर चौबीस का चौबीस लीप ईयर है, इसमें हर एक में एक एक एक्स्ट्रा आएगा, तो ये चौबीस और आ गया, तो टोटल कितने आ गए एक सौ चौबीस। सात से डिवाइड करेंगे तो इसको कम करेंगे ना, एक सौ चौबीस ऑड डे ज्यादा होता है, इसको कम करेंगे, मिनिमाइज करेंगे। सात से डिवाइड करिए कितना आ गया, एक बार सात पांच चार आ गया। फिर उसके बाद से सात सात कितना आ गया, पांच। ओके डन। वैसे दो सौ साल का हिसाब करिए, दो सौ अड़तालीस को डिवाइड करिए सात से, इक्कीस तीन आठ सात पांच बार पैंतीस, ठीक है तीन, ठीक है तीन ऑड डे आ गए इसमें। वैसे ही तीन सौ साल का सात से सात पाँच पैंतीस, दो और दो आ गया, फिर उसके बाद तीन बार इक्कीस, ओके एक आ गया, ठीक है। फिर वैसे ही इसका चार सौ संतानवे का देखेंगे, ठीक है, मतलब इसमें जीरो आएगा, समझ गए, डन है, ओके। अब क्या शुरू के सौ साल में, शुरुआती सौ साल की बात कर रहे हैं, कितने ऑड डे होंगे? सौ साल में, शुरू के सौ साल में कितने ऑड डे होंगे? तो एक साल में एक ऑड डे होता है, अरे एक्स्ट्रा दिन, ओके। तीन सौ पैंसठ को डिवाइड किया था सात से एक दिन, तो सौ साल का एक्स्ट्रा दिन कितना हो गया, सौ हो गया। अच्छा, लीप ईयर में हर एक लीप ईयर में एक और एक्स्ट्रा दिन होता है, साल के अलावा भी एक एक्स्ट्रा दिन होता है, फरवरी होती है उनतीस के, तो एक एक उसका भी होगा, तो कितने लीप ईयर होंगे, चौबीस होंगे। तो टोटल कितने हो गए ऑड डे, सौ प्लस चौबीस, एक सौ चौबीस ऑड डे। शुरू के सौ साल में एक सौ चौबीस ऑड डे। फिर उसको मिनिमाइज करेंगे सात से डिवाइड करके, तो अल्टीमेटली लास्ट में आएगा पांच ऑड डे। सात से डिवाइड करते हैं ना, जितने ऑड डे को था उनको सात से डिवाइड करते हैं। वैसे ही दो सौ साल का देखेंगे तो दो सौ शुरू के दो सौ साल में कितने, तीन आएंगे। शुरू के तीन सौ साल में कितने आएंगे, एक आएंगे। तो उसके बाद शुरू से के चार सौ साल में कितने आएंगे, जीरो आएगा। अब क्या, हाँ यही ऑड डे होगा ना, जितना रिमाइंडर बचता वही तो होता है सात से डिवाइड करने के बाद। हाँ सेंचुरी के, मतलब पहली सेंचुरी में कितने ऑड डे आ गए, पांच। दूसरी सेंचुरी में पूरा पहली से लेकर दूसरी, मतलब शुरू से लेकर शुरू के 200 साल की बात कर रहे हैं, तो कितने आ गए, तीन। और शुरू के 300 साल, मतलब तीन सेंचुरी हो गई ना, सौवां साल, 200 और 300, तो उसमें एक आएगा। और शुरू के 400 साल में कितने आ गए, जीरो आ गए। अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि हर 400 साल में पूरी सेंचुरी रीसेट हो जाती है, द कैलेंडर एकदम शुरू से हो जाता है। तो जो 2000 का था ना, सन 2000 का कैलेंडर था, सन 2000 का, तो वो पूरी रीसेट हो गया था 2001 से, मतलब जो पहला दिन होगा ना साल का, 2001 से वही स्टार्ट हुआ होगा, समझ गए। तो हर एक सेंचुरी पूरा कैलेंडर रिसाइकल हो जाता है हर एक 400 साल में।
हालांकि महीना महीना वो तो होता रहता है, लेकिन पूरा कैलेंडर ही रिसाइकल हो जाता है 400 साल में। ये बात समझ में आ गया?
उसी डेट को आएगा।
हाँ हाँ, जो शुरुआत हुआ था ना, देखो सन 2000 में पूरा कैलेंडर रिसेट हो गया, दिसंबर तक पूरा रिसेट हो गया। फिर जनवरी, फर्स्ट जनवरी जो होगी ना, वो पहले वाली जनवरी आएगी, समझ गए? इस तरीके का होगा, कैलेंडर पूरा रिसेट हो जाता है, ठीक है, हर 400 साल में। अब देखिए, अब अगला कैलेंडर पूरा का पूरा कैलेंडर ही रीसेट हो जाएगा कब? चौबीस सौ ईस्वी में हो जाएगा। चौबीस सौ एक जो होगा साल, वो पहले साल जैसा हो जाएगा। क्लियर है मामला? इस तरीके का कॉन्सेप्ट होता है। अब देखिए, अब यहां से रेफरेंस लगा के हम बहुत सारी चीजें सॉल्व कर सकते हैं। जैसे देखिए, हर 400 साल में पता है, हर 400 साल में कैलेंडर रीसेट हो जाता है। तो मैं आज का डेट निकालना चाहता हूं। आज क्या था? 22 अप्रैल है ना, 2024 है। अब देखो आज का डेट का दिन कौन सा होगा वो निकालते हैं, ध्यान से देखिए। तो इसको 2000 प्लस का 24 कर सकता हूं मैं, बोले। अब इसको 2000 मतलब देखेंगे कैलेंडर 400 से डिवाइड करेंगे तो पूरा कंप्लीट डिवाइड हो गया। तो ये हमारा फालतू का था, मतलब शुरू के 24वें साल का जो होगा ना, 2024 में भी वही डेट आएगा, ठीक है, कंप्लीट डिवाइड हो गया। अब देखिए 24 में कितने ऑड डे, कितने, ये 24 में कितने ऑड डे, 24, अरे 24 तो साल का है ना, क्या तीन, ये साल है, साल है तो साल वो पहले लिख लेते हैं, 24, 24 का 24 हो गया, बाद में रीसेट कर लेंगे 7 से डिवाइड करके, ठीक है, 24 का 24 हो गया। और इसमें कितने लीप ईयर आएंगे जल्दी बताइए, कितने लीप ईयर आएंगे, के कितने आएंगे, 6 आएंगे, 4 8 12 16 20 और 24, 24 का काउंट करना ही है तो 6 आ गया, प्लस का 6 ये हो गया। क्लियर है मामला? तो ये पूरा हो गया। अब उसके बाद से यहां से देख लीजिए, या एक काम करिए तो 23 का, एक मिनट, 2023 तक पहुंचिए, इसको हमें करना है ना, 24, 2024, 2024 को छोड़ दीजिए, 2024 में महीने के हिसाब किताब करेंगे, 2023 तक जाइए, ठीक है, 23, 23 प्लस का यहाँ पे 5 आ गया, ठीक है, क्लियर है। अब उसके बाद से देखिए जनवरी, अब 2023 तक का हिसाब हो गया पूरा, 24 में आ गए, 24 की जनवरी में कितने, 3, फरवरी में 1 और मार्च में 3, अप्रैल में 22, ठीक है। अब बस कर लीजिए, देखिए चमत्कार, ये 2 आ जाएगा, ये 1 आ गया, 3 3 6 और 1 7 खत्म, 5 और 2 7, 5 और 2 7 और 1, तीन, क्या क्या, रुक जाइए एक मिनट, क्या हुआ? हाँ एक हो गया, ठीक है, वेरी गुड, एक आ गया। तो अब कैलेंडर के हिसाब से मंडे का लिए एक कोड होता है, ट्यूसडे के लिए दो होता है, फिर उसके बाद से वेडनेसडे के लिए तीन होता है, फिर थर्सडे के लिए चार होता है, फिर फ्राइडे के लिए पाँच होता है, फिर सैटरडे के लिए छः होता है, और फिर उसके बाद संडे के लिए सात होता है, लेकिन सात मतलब जीरो। तो अगर कुछ न बचता तो आज संडे होता, एक बच गया तो मंडे, मंडे है कि नहीं, है कि नहीं? हाँ ओके, और करते हैं एक दो और काउंट कर लेते हैं। जैसे हम निकालते हैं कि मान लो कि 20 जनवरी 2000 कौन सा निकालो बताइए, 2028, चले 2030, गूगल पे सर्च कर लीजिए क्या आएगा दिन, कौन सा आ रहा है। चलिए अभी तो हम निकाल लेना, बाद में चेक का आंसर चेक करना है, वैसे आएगा वही आएगा, टेंशन फ्री रहिए, ठीक है। 2030 का कैलेंडर है, 2030 का डेट पूछा गया है, तो हम कहाँ तक निकाल लेंगे, 29 तक निकाल लेंगे, ठीक है, 29 तक निकाल लेंगे ना, तो इसको लिख सकते हैं 2000 प्लस का 29, ओके, क्योंकि 30 का मैं निकालना, तो ये तो 400 से कैंसिल हो गया, खत्म हो गई कहानी, ओके। अब उसके बाद 29 का 29 ये और प्लस का 7 वो एक्स्ट्रा लीप ईयर वाले, लीप ईयर भी तो होंगे उसमें, 7 लीप ईयर होंगे। अब जनवरी में ये तो शुरू में ही हो गया, अब 2029 तक का हिसाब मैंने कर लिया, तो 30 का 30 में पहुंच गए, 30 में जनवरी का ही दे रखा है, जनवरी में मतलब ये 20 ही हो गई, खत्म। अगर आगे बढ़ना होता तो देखते हैं जनवरी फरवरी मार्च, अगर अप्रैल मई का बोलता तो वो देख लेते हैं, ठीक है। अब इसको करिए सात सात चौक अट्ठाईस, एक एक्स्ट्रा सात ये कंप्लीट हो गया, और सात ये इक्कीस कैंसिल, तो जीरो आ गया, संडे होगा, गूगल पे भी दिखा रहा होगा संडे,
सर ये दो हज़ार
बहुत होगा, सारे करते हैं, 1900 में जाते हैं, 1800 में आते हैं, 1700 में जाते हैं। और मैं आपको ऐसी टेक्निक बता दिया कि आपको इसमें कोई अपवाद नहीं है। इसके अलावा बहुत लोग कराते हैं कोड वगैरह, कहते हैं 2016 से पहले चले जाएंगे तो इसमें ये नहीं होगा, ये ऐसे, समझ गए। मेरी जो मैंने बताया ये कभी भी किसी 2000, आप 4100 साल तक जाइए, आदिमानव का याद है वो याद निकालिए, समझ गए, कम निकले तो सब निकल जाएगा। तो यही होता है मैथ्स का रिलेट करके। रीजनिंग भी जितने भी चैप्टर होते हैं मैं कोशिश करता हूं कि मैथ्स से ही रिलेट करके पढ़ा दिया जाए कि कैलकुलेशन दिमाग में रहेगा, ठीक है, कोई अपवाद वगैरह नहीं। ये नहीं क्लॉक में भी बहुत सारे फॉर्मूले बना देते हैं लोग, फॉर्मूले होते हैं लेकिन उसके पीछे का रीजन नहीं पता, कुछ ऊपर नीचे हुआ तो फिर परेशानी।
कोड वगैरह एक सौ चौवालीस जीरो पच्चीस ऐसे करके जीरो छत्तीस। <laughs> याद वाद कुछ नहीं करना है। हम निकाले हम और ओके, थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाएगा आप लोगों को। चलिए, एक फेमस डेट है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, फ्राइडे था इस दिन, फ्राइडे आना चाहिए, ठीक है। ओके ओके, सबसे पहले इसको स्प्लिट करेंगे 1900 प्लस का सैंतालीस, ठीक है, डन है मामला। 1900, अच्छा अब 1900 आ गया तो इसको 400 से डिवाइड करेंगे, 400 से डिवाइड करेंगे तो कितना रिमाइंडर 1600 हो गया, 1600 मल्टीपल हो गया 400 का, 300 एक्स्ट्रा बचेगा। अब ध्यान से सुनिए, ये ध्यान रखिए, पहली सेंचुरी में मैंने बोला था कितने ऑड डे 5 आते हैं, 200 साल में कितने आते हैं, 3 आते हैं, और उसके बाद से 300 साल में कितना आता है, 1 आता है, और 400 साल में 0 आता है। ये कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया था आपको। तो अगर डिवाइड करने के बाद 300 एक्स्ट्रा बच रहा है ना, इसका मतलब 300 वाला सेंचुरी में आ गए, ठीक है। 400 से डिवाइड करेंगे उसको तो 1600 मल्टीपल हो गया, 1600 से कितना ज्यादा 300, तो 300 में कितने ऑड डे है, एक। अच्छा याद करने का तरीका क्या है, इसको ध्यान रखिएगा, आगे से 100 है तो 5 से स्टार्ट होता है, ठीक है, 100 5 से स्टार्ट होता है, फिर अगले उससे छोटा प्राइम नंबर, उससे छोटा प्राइम नंबर नहीं है, कह सकते हैं ऑड नंबर, ऑड नंबर 5 3 1, फिर उसके बाद से 400 वाला तो रीसेट हो जाता है, ठीक है, डन। अब ये 300 हो गया, 300 में कितने ऑड डे होते हैं बताइए जल्दी से, एक हो गया, 47 को छोड़ देंगे क्योंकि 47 का डेट ही है, 46 तक कितने हो गए 46, और इसमें ऑड डे कितने, इसमें कितने और होंगे एक्स्ट्रा लीप ईयर 11, अरे 11, 4 से डिवाइड करेंगे 44 11, ठीक है, डन है मामला। अब जनवरी में स्टार्ट करिए 3, फरवरी का 0, मार्च का 3, अप्रैल का 2, अप्रैल के बाद मई 3, मई के बाद जून 2, जुलाई 3 और अगस्त 15, ठीक है, 15 अगस्त बोला था ना मैंने, निकालिए। ये 7 से कैंसिल करेंगे, 42 होता है मल्टीपल 7 का, एक्स्ट्रा 4 आ गया, ठीक है, और इसके बाद से 11 4 आ गया ये भी, ठीक है, 4 और 3 7, 4 और 1 3 7 हो गया, खत्म, ओके डन। अब इसका भी 1 आता है 14, ओके, फिर उसके बाद से 3 और 3 6 और 1 7, ये भी फिनिश हो गया, डन। अब बचा क्या, 2 2 और 1, ये बचा है ना 5, ठीक है, 5 हो गया, 5 हो गया तो 5 के लिए क्या कौन सा दिन होता है, फ्राइडे, वेरी गुड। अब जल्दी से अपना अपना जन्मदिन निकालिए, अब थोड़ा जल्दी हो गया, हो जाएगा। एक और बताऊं क्या? हाँ देखिए, ये स्प्लिट करेंगे इसको तो 1900 सन 1900 में कितने ऑड डे आएंगे देखते हैं। तो 1900 हर 400 साल बाद कैलेंडर रिपीट होता है, एकदम सेम रिपीट हो जाता है। ओके, पूरा का पूरा कैलेंडर ही। तो ये 400 से डिवाइड करेंगे तो कितना, 400 का मल्टीपल 1600 होगा ना, डिवाइड करेंगे 1600 मल्टीपल होगा तो कितना एक्स्ट्रा बचा, 300 साल। 300 साल के लिए ऑड डे कितने आते हैं, एक आता तो बस वही लिख दिया, एक डायरेक्ट लिख लिया। अब उसके बाद सैंतालीस का हिसाब किताब किया, सैंतालीस की डेट की ही बात करें तो सैंतालीस छोड़ देंगे, उसका तो महीने के में देखेंगे तो छियालीस तक देखेंगे, छियालीस का छियालीस हो गया, और लीप ईयर कितने आ गए, ग्यारह, तो ये हो गया। ऐसे में मैनुअली लीप ईयर देखने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि एकदम 2000 से स्टार्ट हो रहा है, समझ गए। इसमें मैनुअली जैसे देखते थे ना कि चार पाँच ये ऐसे देखते थे ना, इसमें चेक करने की जरूरत नहीं। छियालीस को बस चार से डिवाइड किए, ग्यारह बार गया तो ग्यारह होंगे। उसमें थोड़ा कभी कभी मैनुअली देखना पड़ता था, इसमें देखना भी नहीं पड़ेगा। एक और बताता हूं मैं, चलिए मैं पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे, ओके एक निकाल देता हूं, इसके बाद आप लोग निकालिएगा। उन्नीस सौ प्लस का नब्बे, डन है, ओके। अब उन्नीस सौ में तीन होता है, चार सौ से डिवाइड करेंगे तो तीन, तीन में एक हो गया, तो उन्नीस सौ में एक हो गया, ओके। और प्लस नब्बे का मतलब नवासी एटी नाइन कर लेंगे, और प्लस एटी नाइन को चार से डिवाइड करेंगे कितना, बाईस बार हो जाएगा लीप ईयर, बाईस लीप ईयर, ठीक है, ओके। अब अप्रैल की बात करेंगे तो अप्रैल में जनवरी में तीन हो गया, फरवरी में दो, और फरवरी में जीरो, सॉरी फरवरी में जीरो, फरवरी हाँ लीप ईयर नहीं है, ठीक है, जीरो, मार्च तीन, अप्रैल पंद्रह की बात कर ही रहा है, डन। इसको सात से डिवाइड करिए, सत्रह के इक्कीस, एक आ गया। फिर देखिए अगर ये उन्नीस सौ में निकाल रहे हैं ना हम, तो ध्यान रखिए नब्बे के आसपास इक्यानवे सात का मल्टीपल होता है, तेरह सात इक्यानवे होता है ना, तो इक्यानवे बना लीजिए, एक इसको जोड़ेंगे, नब्बे नब्बे और एक इक्यानवे, मतलब ये तीनों मिलके कैंसिल हो जाएंगे। इक्यानवे सात का मल्टीपल है, ओके ठीक है।
क्या तो इसको आगे चला जाएगा।
इनको जोड़ेंगे तो इक्यानवे ही आएगा ना, सात से फिर डिवाइड कर देंगे तो कैंसिल हो गया ना पूरा। या अलग से सात से डिवाइड करिए तो पांच आएगा, पांच आएगा, चौरासी होगा ना, चौरासी से जैसे पांच आएगा, पांच और एक छः और एक सात, वही बात मैं कह रहा हूँ, हाँ कैंसिलेशन वाली बात कर रहे हैं, ठीक है। इक्यानवे इधर नहीं कर रहा हूं मैं, इसका सात से डिवाइड की बात कर रहा हूं, तो मतलब नब्बे और नवासी इनके आसपास इक्यानवे सात का मल्टीपल होता है, ये कह रहा हूं कि नाइन्टी वन बना लेंगे तो वो पूरा कैंसिल हो गया, ये मैं कह रहा था, ओके। इसको करिए, एक आ गया, ठीक है।
सात एक आ गया, तीन तीन छह और एक सात, सात मतलब जीरो। ओके, संडे चेक करेंगे, संडे ही आएगा।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।